हेलो एन वेलकम बैक टो माई चैनल तो आज हम आपको सलवार की बेल्ट में पोकेट लगाना बताएंगे तो इस तरीके से हमने सलवार की बेल्ट कटिंग की है दो इंच एक्स्ट्रा जितना हमें चाहिए उससे हमने दो इंच एक्स्ट्रा लिया है हाँ पर तो सबसे पहले हाफ हाफ इंच कपड़ा दोनों तरफ से दबाएंगे और इस तरीके से सिलाई लगाएंगे तो हमने यापर सिलाई लगा ली है सबसे पहले हमने ऊपर से बेड़ इंच के लगभग यहां तक सिलाई लगा कर दिया है इसके बाद एक इंच कपड़े को छोड़ कर पूरे मार्जन पर सिलाई लगा दी है तो इस तरीके से आपको भी सिलाई लगाना है अब हम इसे इस तरीके से ओपन करेंगे और दोनों तरफ सिलाई लगा लेंगे तो हमने दोनों तरफ की मार्जन पर सिलाई लगा ली है अब हम इसका नेफा बनाएंगे इस तरीके से से मोड़ कर सिलाई लगा देंगे तो यहां पर हम अपनी डोड़ इंसर्ट कर पाएंगे लेकिन उससे पहले हम इसका पॉकेट बनाएंगे तो इसे बिल्कुल सेंटर में सेट करके रख देंगे इसके बाद हमें जिस तरफ पॉकेट लगानी है उस तरफ नौ इंच पर इस तरीके का निशान लगाएंगे और इस निशान को सीधा कर लेंगे निशान सीधा करने के पाद इसे कट कर लेंगे तो हमने उपर का एक पार्ट कट किया है अब हम यहां पर देखेंगे कि हमें कितना फोल्ड करनी में जाएगा तो इस तरीके से हम देख लेंगे तो लगबख हमें 2-5 इंच जाएगा यहां से हम 2,5 इंच पर एक निशान लगा देंगे नेफा फोल्ड करनी के लिए दूसरा निशान हम 5 इंच पर लगाएंगे तो सबसे पहला निशान हमने 1,5 इंच पर लगाया दूसरा निशान हम पांच इंच पर लगाएंगे तो अब हम इसे उल्टी साइड से लेंगे हमारा पहला निशान यहाँ पर है और दूसरा यहाँ पर है हाफ इंच के मार्जन से सिलाई लगाएंगे तो सबसे पहले सिलाई को पक्का करेंगे और इस निशान तक इसे पक्का कर लेंगे अब यह जो पांच इंच वाला गैप है इसे छोड़ देंगे और नीचे की तरफ भी से सिलाई लगा लेंगे तो अब हम इसे ओपन कर लेंगे और दोनों मार्जन को इस तरीके से रखते हुए दोनों तरफ सिलाई लगा लेंगे तो हमने दोनों साइट पर सिलाई लगा ली है और यह हमारा पांच इंच का गैप है तो बच्चे हुए फैबरिक में से हमें चौकोर पीस कट करेंगे इसकी जो चौडाई है वो साड़ी पांच इंच है और लंबाई पंदरा इंच है आपको जितनी बड़ी पॉकेट चाहिए आप उसे अपने अकॉर्डिंग कट कर सकते हैं इसे इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे उपर से हमने पांच इंच छोड़ कर इसे फोल्ड कर लिया है अब हम हाफ इंच मार्जन दबाते हुए दोनों तरफ सिलाय लगा लेंगे हमने दोनों साइड पर सिलाय लगा ली है और उपर से हमने इस कप्रे को हाफ इंच छोड़ दिया है अब इसे ओपन कर लेंगे और इस तरीके से इसे आयर्ण कर लेंगे अब बेल्ट को उल्टी साइड से लेंगे और इस वाले पार्ट को इसके उपर इस तरीके से रखकर यहाँ पर हम एक सिलाय लगा लेंगे और इसे पलट कर यहाँ से यहाँ तक की सिलाय लगा लेंगे यहाँ प्रफ़न प्राटका लेंगे तो हमने यहां पर सिलाई लगा ली है अब इसे इस तरीके से पलट देंगे और इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे यहां से यहां तक लगा तक बंद वर दोज एक करयाए तो ये सिलाई कमप्लेट करने के बाद हम इसे सीधा करेंगे तो इस तरफ से ये हमारा पॉकेट बन चुका है अब हम इसका ये नेफा ड्रेडी कर लेंगे इस तरीके से इसे फोल्ड करेंगे पहले हाफ इंच फिर एक इंच और नीचे की तरफ से सिलाई लगा देंगे इस तरीके से पहले 1.5 इंच फिर 1 इंच फोल्ड करेंगे और बिल्कुल नीचे नीचे सिलाय लगा देंगे अबस्यार, चिनारक पाल आ नीचे सिलावल ौे, वहा boxus, वहाँ च्यक्ट्रेम, C1, इस बना जियुके स्कतिवारी хочापी आरटा से इस वहाँ हैंrale, क стал Yo-Rbян, फिर ले। गिर मैं आरता पाले से चरूल करेंगे और हम इस पहले हैं इसनार राजिच करेंगे तो हमने ये बेल्ट रेड़ी कर लिया है यहां पर हम नारा इंसर्ट करेंगे और इसके नीचे हम अपनी सलवार का घेर बनाकर जॉइंट कर देंगे तो आपके लिए आज के ये वीडियो हेलफुल रहा होगा अगर आपको आज का मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेर और में चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग